Hey foodies, welcome back. मैं हूं खुशबू और आज हम बनाने वाले हैं rava idli और इसे आज हम बनाएंगे बिना दही के, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही सॉफ्ट। तो सबसे पहले मैंने यहाँ देखिए डेढ़ कप रवा ले लिया है, मतलब डेढ़ कटोरी रवा मीन्स सूजी ले लीजिए, मोटी बारीक जो भी हो वो यूज़ कर सकते हैं, मैंने मोटी यूज़ किया। उसके बाद आधा छोटा चम्मच मीन्स हाफ टी स्पून मैंने लिया है नींबू का सत, जिसे नींबू का फूल भी कहते हैं और साइट्रिक एसिड भी कहते हैं। आधा छोटा चम्मच डाल दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो जितना आपने सूजी ली है उतना ही पानी डाल दीजिए या फिर थोड़ा सा कम ही डालिए, लेकिन ज़्यादा पानी बिल्कुल मत करिए, नहीं तो बैटर बहुत ज़्यादा ढीला हो जाएगा। तो यहाँ मैंने डेढ़ कप पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसे कर दूँगी कवर और इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। तब तक के लिए हम यहाँ इडली के साथ खाने के लिए फटाफट से चटनी बना लेते हैं। तो एक छोटे साइज़ का मेरे पास नारियल था, वो वाला मैंने निकाल लिया है और अब मैं इसे कद्दूकस कर रही हूँ, जो मोटा वाला ग्रेटर होता है ना उससे। आप चाहें तो इसे बारीक बारीक कट भी कर सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा बड़ा बड़ा कट करते हैं जब हम इसे ग्राइंड करते हैं ना तो बीच बीच में थोड़ा थोड़ा सा रह जाता है, वो अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाता। इसलिए मैंने इसको क्या किया, ग्रेट कर लिया मोटे वाले ग्रेटर से। उसके बाद मैंने जार में डाल दिया है एक इंच अदरक का टुकड़ा स्लाइसेस में करके, दो से तीन लाल मिर्च ली है उन्हें भी रफली चॉप कर लिया है और सारा जो ग्रेट किया था वो फ्रेश कोकोनट डाल दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और एक चम्मच हम इसमें डाल रहे हैं शुगर। तो ये शुगर से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, आप डाल के देखिएगा। आधा नींबू का रस मैं डाल रही हूँ। आप चाहें दही हो दही डाल दीजिए, मेरे पास नहीं है दही, मैं नहीं डाल रही हूँ। दो बड़ा चम्मच मैंने इसमें बूंदी डाली है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालिए। और अगर बूंदी की जगह आप चाहें तो सॉल्टेड पीनट्स जो आते हैं वो डाल दीजिए, या फिर मूंगफली के दाने हैं तो उन्हें तवे पे रोस्ट करके दो से तीन बड़ा चम्मच आप वो भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और अब फटाफट से इसमें तड़का लगाते हैं। तो एक तड़का पैन में ऑयल गर्म कर लीजिए, उसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच राई के दाने, दो सूखी हुई लाल मिर्च डाल दी है मैंने, करी पत्ता हो तो वो भी डाल दीजिए, मेरे पास करी पत्ता नहीं था। तो इस तड़के को हम डाल देंगे हमारी चटनी में और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ हमारी बहुत ही मज़ेदार सी चटनी बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसे करेंगे साइड में। अब जो हमारे इडली के मोल्ड हैं उन्हें हम ऑयल लगा के अच्छे से ग्रीस कर देंगे और उसके बाद जो हमारा बैटर था वो चेक कर लेते हैं। तो इसे इसको पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं अच्छे से रेस्ट करते हुए। जो हमारी सूजी थी काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। तो अब हम इसकी इडलियाँ बनाना शुरू करते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी आप देखते हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरीके की। इसकी कंसिस्टेंसी का आप खास ख्याल रखें, इसे ज़्यादा पतला मत कीजिएगा, ज़्यादा पतला करेंगे तो ये इधर उधर बह जाएगा, इसमें शेप नहीं आता है। तो मैंने यहाँ इस बैटर को आधा साइड में रख दिया है, क्योंकि एक बार में जितना मोल्ड हो आपके पास उस अकॉर्डिंग बैटर में हमें रेडी करना है। तो मैंने आधा बैटर साइड में रख लिया है और आधे बैटर में मैंने डाल दी है आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर नहीं डालना है, बेकिंग सोडा डालना है मैंने इसमें, जो कि हम पकौड़े वगैरह बनाते हैं उसमें यूज़ करते हैं वो। तो आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डाल करके अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब हम ग्रीस किए हुए मोल्ड में इसे भर देंगे। तो आप देख सकते हैं जो हमारा बैटर है वो कितना फ्लफी सा हो गया, कितनी सारी जालियाँ दिख रही होंगी आपको। बैटर को इस मोल्ड में फिल करूँगी और इस मोल्ड को आधा आधा सा ही फिल कर रही हूँ, पूरा नहीं फिल करूँगी, आधा आधा ही करूँगी, नहीं तो इनका शेप बिगड़ जाते हैं, इधर उधर भगने लग जाते हैं निकल निकल के। अब हम इसे स्टीमर में आठ से दस मिनट के लिए पका लेंगे। इस स्टीमर में मैंने पानी पहले ही गर्म करने रख दिया था और इसे आठ से दस मिनट बाद ये अच्छे से फूल गई हैं। ये आधा आधा भरा था ना मैंने और ये देखिए ऊपर तक आ चुकी हैं। और यहाँ देखिए जो ये टूथपिक से मैं इसे इंसर्ट करके देख रही हूँ बिल्कुल क्लीन निकल रही है। इसका मतलब हमारी जो इडलियाँ हैं अच्छे से कुक हो चुकी हैं। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, सभी प्लेट्स को बाहर निकाल के ठंडा कर लेंगे और ठंडा हो जाने के बाद हम इसे एक एक करके स्पून से या नाइफ से आप इसे निकाल दीजिएगा, बहुत ही ईजीली निकल जाती हैं और ये बहुत ही ज़्यादा फ्लफी बनती हैं। तो और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है, लगता ही नहीं है कि हमने इसे बिना दही का बनाया है। तो जब कभी अगर दही ना हो और आपका खाने का मन करे तो इस मेथड से आप इसे ज़रूर से बनाइएगा और देखिएगा ये बहुत ज़्यादा फ्लफी बनती हैं। तो हमारी बहुत ही मज़ेदार सी rava idli बनके रेडी हो चुकी हैं, वो भी बिना दही के। तो इसे मैंने इस इंस्टेंट चटनी के साथ सर्व किया है, बहुत ही टेस्टी लगती है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.